कुछ ऐसे एथिलीट से जो चीटिंग करते हुए पकड़े गए सबसे पहले साल 1904 में फ्रांस में हो रही साइकल रेस में एक साइकलर हिप्पोलीड ओकेट यूरी फिनिश लाइन पर इतनी जल्दी पहुँच गए थे कि लोग इन्हें शक्की नजरों से देखने लगे थे जिसके बाद पता चला कि हिप्पोलीड ने रेस के दोरान अपने दातों से एक कौर्क पकड़ रखा था जो कि गाड़ी में बंधे एक तार से बंदा हुआ था इसलिए ये इतनी जल्दी फिनिश लाइन पर पहुँच गए थे साल 1949 में जर्मन एथिलीट दोरा रेटजन ने यूरोपियन एथिलीटिक्स चेंपियनशिप की वूमेन हाई जंप में 1.67 मीटर उंची जंप लगाकर एक वर्ड रिकॉड बना दिया था लेकिन उसके कुछ समय बात पता चला कि डोरा लड़की नहीं बलकि एक लड़का था जो लड़की बनकर वूमेन हाई जंप में उचल कूद कर रहा था रेज जीतने के लिए कई एथिलीट्स ड्रक्स का सहारा लेते हैं कुछ ऐसा ही हुआ था साल 2008 में हुई बेंजिंग ओलम्पिक गेम्स में जिसके पाडिसेपेटर चॉनी हैंसन ने ड्रक्स खुद नहीं लिया था बलकि गेम के दोरान अपने घोडे को ही ड्रक्स दे दिया था और तो और इन्होंने ब्रोंज मेडल भी जीत लिया था लेकिन जब इनकी करतूत का पता चला तो इनसे मेडल चीन लिया गया